Hi everyone, welcome to Global Online. So आज की इस वीडियो में आप सभी NTA UGC NET उम्मीदवारों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं लेकर के आई हूँ। सो, जैसा कि स्टूडेंट्स आप सभी ये तो जानते ही हो कि ugc net exam का एक cycle अभी लास्ट वीक ही कंप्लीट हो चुका है। अब बात आती है नेक्स्ट cycle की कि कब नेक्स्ट नोटिफिकेशन जारी होगी, कैसे हमें एग्जाम की तैयारी करनी है। एंड सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे स्टूडेंट्स के माइंड में ये है कि अगला एग्जाम ugc net का अगला cycle कब होगा। तो ये सारे क्वेश्चंस या फिर इसके अलावा भी आपके माइंड में ugc net exam से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं, कोई क्वेरीज हैं, सभी के बारे में आज यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो जरूर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मैं आपको दूंगी, इसके अलावा भी अगर स्टूडेंट्स आप लोगों को कोई डाउट्स रह जाएंगे, बहुत सी क्वेरीज क्योंकि माइंड में होती ही हैं जब भी हम कोई एग्जाम देते हैं, तो कोई भी क्वेरी होगी आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली वहां पे आप लोगों का रिप्लाई करूंगी। आप सभी स्टूडेंट्स की मदद करने के लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम हमेशा आपके लिए अवेलेबल है। सो, यहाँ पे तीन सवालों पर सबसे पहले हम बात करेंगे, जिसमें से कि पहला सवाल आता है कब होगा एग्जाम, कहाँ से हमें शुरुआत करनी है एंड नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी हम कैसे कर सकते हैं। ये तीन सवाल हैं। इन तीनों सवालों पर जाने से पहले स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हो, the future belongs to those who prepare for it today. तो ये चीज को आप लोगों ने हमेशा ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि जब भी ugc net का नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगा, यूजीसी की तरफ से कोई अगला इंफॉर्मेशन या फिर पब्लिक नोटिस जारी किया जाएगा, उसके बाद ही आपको अपनी तैयारी शुरू करनी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग आज से ही अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अभी रिजल्ट आया है, सब लोगों में एनर्जी लेवल भी काफी ज्यादा होगा कि हम फिर से तैयारी जरूर करेंगे। तो आज से ही अपनी तैयारी शुरू कर लीजिए। इसके लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर लेकर के आई है। वो ये है कि स्टूडेंट्स ugc net paper में आपको पता होगा कि हमारे पेपर को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, paper one and paper two. So paper one जो होता है सभी उम्मीदवारों के लिए कॉमन पेपर होता है, जिसमें कि टोटल 50 एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, यानी कि 100 मार्क्स का ये पूरा पेपर हमारा होता है। इस पेपर में generally NTA previous year pattern को ही फॉलो करता है। सो, इसकी अगर हम लोग अच्छे से तैयारी करते हैं तो आप लोग इजीली जेआरएफ अपना क्वालिफाई कर सकते हो। सो ugc net paper one की तैयारी के लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम ने आपके लिए एक new and fresh batch launch किया है। इस बैच में हम पेपर वन का कंप्लीट कोर्स आपको कवर करवाएंगे। इस कंप्लीट कोर्स में हम आपको फुल सिलेबस नोट्स प्रोवाइड कराते हैं, फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे। अब देखो स्टूडेंट्स, पेपर वन जो है वो हमारा दो लैंग्वेजेस में होता है, इंग्लिश एंड हिंदी लैंग्वेज। बहुत से स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम में एग्जाम देते हैं, बहुत से हिंदी मीडियम में एग्जाम देते हैं।
सो ये वीडियो लेक्चर्स और नोट्स जो हैं आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में मिलेंगे। डेली हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर सुबह 10 बजे आपको इंग्लिश में पेपर वन के सेशंस मिलेंगे एंड रात को 9 बजे हिंदी में पेपर वन के सेशंस मिलेंगे। एंड इन केस अगर आप लोग लाइव सेशंस मिस कर जाते हो तो आप लोग उसके रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी देख सकते हो। साथ ही हम आपको 60 प्लस मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराते हैं, जिससे कि आपकी फाइनल रिवीजन, फाइनल प्रिपरेशन में बहुत मदद हो जाती है। Last ten year question paper हम आपको देते हैं विद सॉल्यूशन। साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे मेन रोल इस कंप्लीट कोर्स में है 2000 प्लस एमसीक्यू पीडीएफ का, क्योंकि इसमें से as it is questions exam में हर साल पूछे जाते हैं। इन 2000 क्वेश्चंस में हमने most repeated and most expected questions को कवर किया है। यहाँ पे आपको क्वेश्चंस का सॉल्यूशन के साथ साथ उसकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी, वो भी दोनों ही लैंग्वेजेस में। तो जरूर आप इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, इसके बहुत ज्यादा बेनिफिट्स हैं। तो इसको ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप कांटेक्ट कर सकते हो। एंड इस कंप्लीट कोर्स की फी जनरली है फोर थाउजेंड रुपीज, जिसको कि आप लोग दो साल यानी कि चौबीस महीने तक के लिए यूज कर सकते हो। तो देख सकते हो स्टूडेंट्स कितने कम फीस में हम आपको हंड्रेड परसेंट गारंटेड सिलेक्शन वाला कोर्स दे रहे हैं। एंड सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये भी आप लोगों के लिए है, क्योंकि अभी नया बैच शुरू हो रहा है, हम चाहते हैं सभी स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट उठाएं, तो आप लोग ये फोर थाउजेंड फी जो है वो इंस्टॉलमेंट्स में भी पे कर सकते हैं, यानी कि थोड़ा-थोड़ा करके भी आप ये फीस पे कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर मैं आपको बता रही हूँ इस पर आप कॉन्टैक्ट कर लीजिए। सो, अब यहाँ पे देखते हैं जो तीन क्वेश्चंस जिसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। सबसे पहला है कि कब होगा एग्जाम। कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि दिसंबर 2022 में एग्जाम हो जाएगा, कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि अप्रैल 2023 में एग्जाम होगा या उसके आसपास के महीनों में एग्जाम होगा। तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे दिसंबर 2022 में यानी कि नेक्स्ट मंथ एग्जाम होने का तो कोई चांस ही नहीं है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है कि नवंबर में अभी रिजल्ट अनाउंस हुआ है, तो एनटीए भी तो थोड़े से समय का ब्रेक लेगा और भी बहुत से एग्जाम एनटीए करवाता है। आपको नहीं पता तो आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हो, बहुत से एग्जाम्स एनटीए कंडक्ट करवाता है, तो इमीडिएटली वो वापस ugc net exam पे फोकस नहीं कर सकते हैं, राइट। सो ये चीज तो आप भूल ही जाइए कि दिसंबर 2022 में आपका एग्जाम होगा। एग्जाम हमारा मार्च अप्रैल मई इस मंथ के बीच में कभी भी हो सकता है, तो जनरली हम इसका आइडिया लगा करके चलते हैं अप्रैल मंथ में ugc net का Next cycle हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए भी एक सबूत मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। सो जैसा स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो, ये अभी जो एग्जाम हुआ है, ठीक है, जुलाई वाला जो एग्जाम, ये वाला जो लास्ट साइकिल अभी हुआ है, इसमें देखो एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 30 अप्रैल तक निकले थे, तीस, तीस, सॉरी, तीस अप्रैल से स्टार्ट हुए थे एंड 30 मई तक ये एप्लीकेशन फॉर्म्स चले थे। तो वन मंथ एनटीए फॉर्म फिलिंग में लगा देता है, ठीक है। उसके बाद देखो फाइनल सबमिशन भी 30 मई को ही हुआ था, ठीक है। उसके बाद 3 से 4 दिन जो है वो करेक्शन विंडो में लग जाते हैं। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा दिसंबर महीना तो बिल्कुल क्लोज हो गया, जनवरी मंथ में ये करेक्शन विंडो हो जाएगा, ठीक है, सिटी इंटीमेशन ये सब हो जाएगा। तो वही आइडिया लगाया जाता है कि एग्जाम हमारा अप्रैल मंथ से पहले तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, राइट। सो यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोगों की एक क्वेरी, आप लोगों के माइंड में जो पहला क्वेश्चन था ये तो हम लोगों ने बिल्कुल सॉल्व कर दिया है। इसके अलावा फिर भी अगर आप लोगों को इसका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, या फिर इसको लेकर के आपकी कोई राय है, आपके कुछ विचार हैं, वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हो, ठीक है। सो दिसंबर में एग्जाम नहीं होगा, अप्रैल में एग्जाम होने के चांसेस हैं। तो अगेन हमारे पास 5 टू 6 मंथ्स का एक हम टाइम लेकर के चलते हैं एग्जाम के लिए हमारे पास है। अब बात आती है कहाँ से शुरू करें। तो सबसे पहले तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि कब शुरू करें। तो इसका आंसर है कि आज ही शुरू करो। इसीलिए मैंने ये आपके सामने लिखा है, the future belongs to those who prepare for it today, ठीक है। सो इसको आज से ही आप लोग शुरू कर दीजिए। जैसे कि मैंने आपको बताया न्यू बैच के बारे में सब कुछ मैं आपको बता चुकी हूँ, आप चाहो तो उसकी डेमो क्लासेस भी देख सकते हो। स्क्रीन पर जो नंबर्स हैं इस पर कॉन्टैक्ट करके आप बोल सकते हो कि हमें डेमो नोट्स या फिर डेमो लेक्चर्स चाहिए, जिससे कि आपको एक कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि कितने अच्छे नोट्स और कितनी अच्छे वीडियो लेक्चर्स ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपको प्रोवाइड कराती है। साथ ही स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो कहाँ से शुरू करें, तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को सिलेबस देखना है, ठीक है। सिलेबस के लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने कल आपके लिए बनाई थी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पे आप लोग जाकर के सिलेबस देखिए, सिलेबस को समझिए। जैसे कि अगर हम पेपर 1 की ही फिलहाल बात करते हैं तो पेपर 1 में 10 यूनिट्स हैं। तो 10 यूनिट्स में देखिए कि आपकी मोस्ट फेवरेट यूनिट्स कौन सी हैं। अगर आप पहली बार एग्जाम दे रहे हो तो भी आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। जैसे कि उसमें मैथ्स है, कई लोगों को मैथ पसंद होता है तो वो लोग मैथ्स से तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। कई लोगों को मैथ्स पसंद नहीं होता तो आप लोग मैथ से शुरू मत कीजिएगा, कोई इंटरेस्टिंग यूनिट अगर आपको लगती है वहां से आप लोग अपनी तैयारी शुरू करोगे तो आप लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा। एंड जैसे जैसे इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ही आप सभी स्टूडेंट्स जो है अपनी और अच्छे से वैल्यू समझ पाओगे ugc net exam की, ठीक है। सो नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी कैसे करें, नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी के लिए स्टूडेंट्स ये जो मैंने सेशंस आपको बताए आप जरूर इनको फॉलो कीजिए। फ्री सेशंस देखना चाहते हो तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा ऐप है ग्लोबल ऑनलाइन, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर ऐप कुछ इस तरह से दिखता है, इस ऐप को बिल्कुल फ्री में आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है। उसके बाद एक इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको जाना है स्टोर सेक्शन पे। स्टोर में जाने के बाद सर्च बार में जाकर के आप लोग लिख सकते हो ugc net paper 1, या फिर डायरेक्टली कोर्सेज में जाकर के हमारे सारे कोर्सेज देख सकते हो। पेपर 1 एंड पेपर 2 सभी अवेलेबल हैं।
अगर आप लोग UGC NET paper one complete course पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी मैं आपके साथ बता चुकी हूँ। रीड मोर पर जाकर आप उसको पढ़ सकते हो। देन आपको जाना है कंटेंट सेक्शन पर। कंटेंट सेक्शन पे जाने के बाद पेपर वन के देख सकते हो यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर यहाँ पे है, जिसमें कि फ्री वीडियो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, फ्री टेस्ट भी अवेलेबल हैं, जिसको आप लोग देख सकते हो। उसके बाद कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। मैं स्टूडेंट्स आपको आज हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि ये हमारे नोट्स, ये हमारे वीडियो लेक्चर्स आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं एंड ये हंड्रेड परसेंट गारंटीड है। अभी जो ugc net का साइकिल कंप्लीट हुआ, इसमें भी हमारे बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने रेगुलरली हमारे लाइव सेशंस को फॉलो किया, हमारे नोट्स को फॉलो किया एंड उन्होंने अपना net और जेआरएफ क्वालिफाई किया। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ड्रीम ग्लोबल ऑनलाइन की टीम ने पूरा किया है। तो ज़रूर आप लोग यहाँ पे जो है इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। देखो स्टूडेंट्स, तैयारी तो आपको ही करनी है, हम लोग तो सिर्फ आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करा रहे हैं जहां से आपको सब कुछ एक ही जगह पे मिल जाएगा। आपको यहाँ वहां भटकने की जरूरत नहीं है किसी भी चीज के लिए। यानी कि आपको एमसीक्यूज चाहिए तो हम देंगे, आपको वीडियो लेक्चर्स चाहिए तो हम देंगे। साथ ही इसमें हम आपको अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ज्वाइन करते हैं। पेड कोर्स अगर आप लेते हो तो हम आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड करते हैं, जिसका ये बेनिफिट है आपको कोई भी क्वेरी है तो वन टू वन वहां पे आपको सॉल्यूशंस हम देते हैं। तो जरूर इसको ज्वाइन कर लीजिए। अब बात करते हैं ugc net के पेपर टू के बारे में। तो पेपर टू जो है ये है हमारा सब्जेक्ट का पेपर, वो सब्जेक्ट जो कि हमने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा है एंड जो चीज़ हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उसमें हम लोग थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो अच्छा स्कोर करेंगे। बस हमें पता होना चाहिए कि एग्जाम के वे में हमें क्या पढ़ना है। सो ugc NET paper two के लिए exam oriented complete study material global online की टीम आपको देती है, जिसमें कि हम आपको full syllabus notes and most expected MCQs देते हैं। ये जो मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज की सीरीज है इसमें से as it is questions exam में बहुत बार पूछे जाते हैं एंड ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ आपको ugc net exam qualify करने में मदद करता है, बल्कि उसके बाद आपका जो इंटरव्यू होगा या फिर कोई और अपने स्टेट का टेस्ट आप कोई दे रहे हो टीचिंग से रिलेटेड, वहां पे भी ये स्टडी मटेरियल आपको बहुत मदद करेगा। तो देख सकते हो सिर्फ एक स्टडी मटेरियल और आपको बहुत बेनिफिट्स इसके हो सकते हैं। आपके सामने जो भी ट्वेंटी सब्जेक्ट्स की लिस्ट है उसको चेक कीजिए, आपका जो भी सब्जेक्ट है उसको देखिए एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर व्हाट्सएप की मदद से कांटेक्ट कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज एंड आप इसको लाइफ टाइम के लिए यूज कर सकते हो। बिल्कुल सही बोल सुन रहे हो स्टूडेंट्स आप, पंद्रह सौ रुपए सिर्फ एक ही बार आप दोगे, लाइफ टाइम स्टडी मटेरियल को यूज करोगे, as it is questions exam में पूछे जाते हैं। तो आप देख सकते हो ग्लोबल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में।
आपको पेपर वन की तैयारी से लेकर के पेपर टू की तैयारी तक, उसके एमसीक्यूज, मोस्ट एक्सपेक्टेड सीरीज से लेकर के हर चीज़, मॉक टेस्ट तक यहाँ पे हम एक ही जगह पे आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो आपको यहाँ वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, डिफरेंट राइटर्स की बुक्स और उनके नोट्स देखने की ज़रूरत नहीं है, हर एक चीज़ आपको यहीं पे मिलेगी, वो भी हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। तो ज़रूर आप इसको ज्वाइन करके अपना एक ड्रीम पूरा कर सकते हो। सो आई होप आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है। इसके अलावा कोई भी डाउट्स अगर आपके माइंड में है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। तो thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.